हेलो एवरीवन, नमस्ते, good morning and welcome to my vlog. कैसे हो आप लोग? I hope everyone is doing good. तो आज के vlog की शुरुआत करते हैं गराज cleaning से। गराज के deep cleaning का टाइम है अभी। साल में दो बार हम लोग डीप क्लीन करते हैं गराज का। वैसे तो हल्का फुल्का cleaning तो रहता ही है, पर जब फॉल की सीज़न हो और स्प्रिंग हो तो दो टाइम पे सब कुछ एम्प्टी करके और सीलिंग और सब कुछ वाइप करके नीचे भी ब्रश ब्रश लगा के लिक्विड अच्छा सा डाल के बहुत ही deep cleaning करना ज़रूरी होता है। गराज वैसे सबसे ज़्यादा गंदा होता है। हम यहाँ पे gardening का पूरा स्टोर करते हैं, कचरा बचरा भी यहाँ पे ही रहता है, ट्रैश कैन जो घर की बड़ी है वो, और कार्स भी आती है बाहर से, बहुत सारा डर्ट और कुछ पता नहीं क्या क्या लेके, और हमारे शूज़ का भी जो भी डर्ट हो वो यहीं पे गिरता है, तो ये बहुत गंदा हो जाता है और इसीलिए deep cleaning करना बहुत ज़रूरी है। हल्का फुल्का सा रेगुलर cleaning तो होता ही रहता है। तो हम लोगों ने पहले सीलिंग वाला पार्ट क्लीन किया। वहाँ पे क्या होता है ना, स्पाइडर अपनी वेब्स बना ही देते हैं, आप कितना भी करो इस एरिया में बन ही जाता है। और हमारे पास घर में बेसमेंट नहीं है तो gardening का जो भी टूल जो भी चीज़ें हैं वो यहीं गराज में ही रहती है। gardening की ऐसी कई चीज़ें होती हैं ना जो आप घर में स्टोर नहीं कर सकते, तो उसे यहीं पे स्टोर करना पड़ता है। तो बहुत ही समर में तो समर फिनिश होना है ना, तब तो बहुत ही गंदा हो जाता है। तो इस बार थोड़ा सा जल्दी क्लीन कर रहे हैं हम लोग, फॉल की राह नहीं देखी क्योंकि अच्छा खासा गंदा हो गया था, आप देख ही सकते हैं। तो पहले पानी से वॉश करेंगे, फिर उस पर लिक्विड डालेंगे, डीग्रीजिंग लिक्विड भी डालेंगे क्योंकि कार का जो थोड़ा बहुत ग्रीस यहाँ पे गिरता रहता है। वैसे गराज को हमने एपोक्सी किया था, फ्लोर को हस्बैंड ने और मैंने दोनों ने मिलके साथ में ही किया था, आ, अकेले ही किया था किसी भी हेल्प के बिना। यूट्यूब वीडियो को देख के डीआईवाई करके पूरा गराज को हमने अच्छा कर दिया था। बेसिकली जो मिला था वो हमें कंक्रीट वाला ही मिला था। तो यहाँ पे यूएस में लेबर वर्क बहुत ही कॉस्टली होता है। किसी भी चीज़ करवाने के लिए आप चीज़ों से ज़्यादा लेबर वर्क कॉस्टली हो जाता है। तो यहाँ पे इतने साल रहने के बाद हम लोग सीख ही गए कि जितना भी हो सके अपना काम खुद ही करो। और अब तो हैबिट भी हो गई है, कभी ध्यान में भी नहीं, ख्याल भी नहीं आता, माइंड में भी नहीं आता कि कोई हेल्प मिल जाए तो अच्छा है। तो पंद्रह सोलह साल हो गए हम लोग यहाँ पे रहते, तो सब चीज़ें अपने आप ही करने की हैबिट हो गई। तो अराउंड एक घंटा हमें लगा, अच्छी खासी एक्सरसाइज भी हो गई और एक अच्छा खासा काम भी हो गया, cleaning भी हो गया। और पूरे गराज को इस तरह से रब करके दोनों ने मिलके एकदम नीट एंड क्लीन चकाचक कर दिया था हम लोगों ने आज। बच्चे दोनों स्कूल चले गए थे और ब्रेकफास्ट करके हम लोग ये करने ही लग गए थे। और ये देखिए फ्लावर्स कितने सारे आए ना एक छोटे से प्लांट पे, एकदम वाइब्रेंट येलो कलर आया था, तो बहुत ही अच्छे लग रहे थे फ्लावर्स बाहर। वैसे अभी दो महीने हैं, दो महीने के बाद सब फ्लावर प्लांट्स कहीं भी अभी फ्लावर नहीं दिखेगा, इवन लीव्स भी दिखना बंद हो जाएंगे जब ये फॉल आएगा तो।
और ये देखिए पूरा गराज को हमने रब कर कर के एकदम कहीं पे भी कोई डस्ट या कोई भी ऑयल का पार्ट हो सब कुछ क्लीन कर लिया। तो इसे ड्राई होने देंगे अपने आप, दो तीन घंटे में हो जाएगा ड्राई अच्छे से। और इसके बाद मैं आ गई बैकयार्ड में। पानी थोड़ा सा डालना कम रह गया था क्योंकि गराज क्लीन करना है, गराज क्लीन करना है, करते करते हम लोग सबसे पहले वो ही करने चले गए जब बच्चे स्कूल गए उसके बाद। और ये देखिए मेरे प्लांट्स बहुत अच्छे से हो रहे हैं। देख के ही इतना यहाँ पे खड़े रह के पानी डालने का मन कर जाए ना, इतना ब्यूटीफुल लग रहे हैं। और ये फ्लावर्स मैं जब भी बाहर निकलती हूँ तो एक बार तो इस फ्लावर्स के पास आती ही हूँ। ये जो भी प्लांट्स हैं ना फ्लावर्स के, वो अपने आप ही उगे थे। फर्स्ट ईयर जब हम यहाँ पे रहने आए तो मैंने एक दो प्लांट्स डाले थे, बाय करके लाई थी होम डिपो से। उसके बाद उस के जो फ्लावर्स के जो ड्राई पेटल्स होती है वो गिरती है ना सीड्स, उसी से अपने आप उगते हैं। तो जो अपने आप उगता है उसी को मैं रिप्लांट कर देती हूँ सही जगह पे और ये ग्रो हो जाता है। और ये देखिए नागरवेल का पान जो प्लांट लाई थी वो भी बहुत अच्छे से हो रहा था और क्यूकम्बर पे बहुत सारे फ्लावर्स आए हैं। तो अब बहुत दिन बचे नहीं है, थोड़े दिन में ही हमें क्यूकम्बर मिलना शुरू हो जाएगा। तो घर के क्यूकम्बर का जो फ्लेवर होता है ना वो अलग ही होता है ये, और ये तो प्योर ऑर्गेनिक है क्यूकम्बर। और हमारी तुलसी माता भी बहुत अच्छे से ग्रो हो रही है। तो देख देख के बहुत अच्छा लगता है बैकयार्ड को। और आज एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाऊंगी, हस्बैंड की फेवरेट है। हस्बैंड मेरे खाने के बहुत ज़्यादा शौकीन है। वैसे पात्रा बनाऊंगी आज मैं, हस्बैंड और मैं दोनों ही खाएंगे। बच्चे लोगों को ये सब रेसिपी बहुत पसंद नहीं आती। हमारी साइड पे बहुत फ्रिक्वेंटली बनती है, पर्टिकुलरली मानसून सीज़न हो ना तब तो बहुत ही बनती है। तो अभी हुआ है टाइम सुबह का टेन थर्टी एट। बच्चों का लंच का भी प्रिपरेशन थोड़ा सा करना पड़ेगा, लाइक स्कूल से आने के बाद कुछ खाने के लिए भी डिनर का भी प्रिपरेशन करना पड़ेगा और साथ साथ में मैं ये पात्रा भी बना लूँगी। तो पात्रा को सबसे पहले करना पड़ेगा क्लीन, और इसकी जो स्टेम होती है ना वो इस तरह से कट करके जो रेसा जैसा आता है उसे निकाल देना होता है, ताकि इसे रोल करने में भी अच्छा हो और खाते टाइम वो खाने में माउथ में आए नहीं। तो इस तरह से स्टेम निकल जाएगी, जो भी बड़ी वाली हो गाढ़ी हो उसे निकाल लीजिए। और उसके बाद हमें पात्रा को अच्छे से कर लेना है वॉश और इसका गोल बनाएंगे उसके बाद। तो पात्रा को कर लिया है वॉश, उसे ड्राई होने देंगे। अच्छे से ड्राई होने के बाद ही हम इसे रोल करेंगे।
तो अब हमें बनाना है बैटर, उसके लिए पानी गर्म करने रख दिया है और इसमें डालूँगी मैं इमली। बेसिकली ट्रेडिशनली हमारे यहाँ जो पात्रा बनता है उसमें इमली ही जाती है और इमली का pickle है, इंडिया से आया है, मम्मी ने भेजा था। एक्चुअली मेरी मासी के यहाँ से ही pickle आता है हर बार, तो मासी के यहाँ से मम्मी के पास और मम्मी के पास से मेरे पास आता है। और इसको थोड़ा सा ड्राई है, pickle है इसलिए, तो इसको हमें गर्म पानी में सोक करके रखना है दो तीन मिनट तक, तो इसका पल्प पूरा छूट जाएगा। तो इसी तरह से इमली का पल्प बना लेंगे। इमली का पल्प डालने से क्या होता है ना कि कई बार पात्रा होता है ना, उसमें जो केमिकल कुछ होता है जो गले में चिपकता है, गले में खुजली जैसा होता है, तो वो नहीं होगा अगर आप इमली को डालेंगे। वैसे खट्टापन के लिए इमली डाल लेंगे तो दोनों तरफ से अच्छा हो जाएगा, वो साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं होगी और कोई नींबू या कुछ डालना भी नहीं पड़ेगा। और इसमें खट्टापन को एडजस्ट करने के लिए जाएगा गुड़, देसी गुड़ डाला है मैंने यहाँ पे, धनिया जीरा पाउडर, गार्लिक जिंजर पेस्ट, हल्दी powder, red chilli paste, green chilli paste. Actually green chilli में पेस्ट में ही बनता है हमारे यहाँ पे। और जाएगा दो चम्मच जितना ऑयल और साथ में सेसमी सीड्स ढेर सारा, और जाएगी हींग और salt. इस तरह के हम बेसिक एक पेस्ट बना लेंगे, अच्छे से मिक्स करना है। वैसे हमारे यहाँ पे जो पात्रा बनता है ना, उसमें एक दाल का रोस्ट करके उसका पाउडर बना के भी डालते हैं, पर वो मैं आज नहीं कर रही हूँ, उसको मैंने कर दिया है स्किप। उसकी जगह पे जो जो चीज़ चाहिए वही डाल दी है मैंने यहाँ पे। और हमारी साइड पे तिल, सेसमी सीड्स बहुत खाया जाता है, तो सेसमी सीड्स मेरी बहुत सारी recipes में आता है। और इसमें डालूंगी बेसन, तीन पार्ट बेसन के साथ एक पार्ट जाएगा चावल का आटा, राइस फ्लावर। इसको बनाएंगे हम मिक्स करके पेस्ट। आप फ्लेवर को एडजस्ट कर लीजिए, salt और स्पाइसीनेस को। और इसको इसमें पानी डाल के हमें बनाना है इसका मीडियम पतला सा गोल, बहुत पतला भी नहीं बहुत गाढ़ा नहीं, कुछ इस तरह का। और इसे रेस्ट देंगे हम कम से कम पाँच से दस मिनट तक। उसके बाद हम पात्रा को करेंगे रोल। तो पात्रा को इस तरह के रखना है अपसाइड डाउन, अच्छे से वाइप करने के बाद उसके ऊपर जो हमने पेस्ट बनाई है वो हल्की हल्की सी करनी है स्प्रेड इस तरह से। बहुत गाढ़ा लेयर नहीं करना है, बहुत थिक लेयर नहीं करना है, इस तरह के पतला पतला ही करना है। दूसरे पात्रा इस तरह से रखते जाइए। तो पात्रा कुछ इस तरह से रखिए कि आपके पात्रा परफेक्ट बने, जो आप बीड़ा बनाए वो, और अच्छा सा लेयर्स भी आए। तो पात्रा के ऊपर पात्रा इस तरह से उल्टी पुल्टी डायरेक्शन में रखते जाइए, एक सीधा तो एक उल्टा इस तरह से, और एक अच्छे से एक लेयर जैसा बनाएंगे। और वन फोर्थ पार्ट को इस तरह से करेंगे फोल्ड एक तरफ से। उसके ऊपर भी जो गोल बना है वो पतला पतला सा लगा देंगे ताकि अच्छे से स्टिक भी हो जाए। और दूसरी तरफ से भी वन फोर्थ पार्ट को कर देंगे हम फोल्ड और उसके ऊपर भी लगा लेंगे जो पेस्ट बनाई है वो। बहुत ठीक पेस्ट नहीं बनानी, नहीं तो बहुत आटा आटा लगेगा, क्योंकि पात्रा बहुत ही सॉफ्ट होता है। स्टीम होने के बाद वो इतना ठीक नहीं रहेगा, पतला हो जाएगा लेयर। अब करेंगे इसे हम रोल। तो इसे दबा के टाइट रोल बनाना है हमें, थोड़ा सा भी लूज रोल बनाएंगे तो वो खुल जाएगा। और इस पर जो हमने पेस्ट लगाई उससे अच्छे से हो जाएगा स्टिक।
तो बना लिया है मैंने रोल और ये देखिए इस तरह से बनाएंगे ना तो आपको किस थ्रेड की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही टूथपिक की ज़रूरत पड़ेगी इसे लॉक करने के लिए, इसे अपने आप ही लॉक हो जाएगा। तो इसी तरह से पात्रा मैंने बना लिए हैं, उसको करेंगे स्टीम। स्टीम करने के, के लिए मैंने इस तरह से रख दिया है पॉट। कम से कम सत्रह से बीस मिनट तक इसे करना है हमें steam, medium to medium high flame पे। आप इसे टूथपिक से या चाकू से चेक भी कर सकते हो। स्टीम हो जाए उसके बाद उसे हमें करना है ठंडा। और ये देखिए कुछ इस तरह के हो जाएंगे, कलर थोड़ा सा हो जाएगा चेंज। और ठंडा होने के बाद ही हमें इसे करना है कट और इसको हम करेंगे टेम्परिंग। तो यहाँ पे ऑयल ले लिया है, साथ में थोड़ा सा करी पत्ता और जाएगी राई और सेसमे सीड्स अगेन, और पात्रा को कट कर दिया। और देख सकते हो कितना अच्छा बना है ना, एकदम लेयर्स बहुत अच्छे से आए हैं। तो इसको हमें रोस्ट करना है। आप इसे चाहो तो शैलो फ्राई भी कर सकते हो, डीप फ्राई भी कर सकते हो। और इसके यहाँ हमारे यहाँ पे चिप्स भी मिलते हैं, पात्रा चिप्स बहुत ही फेमस है और बहुत ही टेस्टी होती है। जैसे हम पोटैटो चिप्स खाते हैं ना, इस तरह के पात्रा चिप्स मिलते हैं जो यूएस में मुझे कहीं भी नहीं मिले। वैसे मुझे बहुत ही पसंद है, पर इस बार इंडिया गए वहाँ से भी मैं लाना भूल गई थी। तो ये रेडी है खाने के लिए। और रांधड़ छठ के दिन मैंने बनाया था चिली का pickle, तो वो vlog बहुत लंबा हो गया तो वहाँ पे शेयर नहीं किया, तो सोचा यहाँ पे शेयर कर दूँ। तो यहाँ पे जो green chilli मैं बैकयार्ड में से लाई थी उसको अच्छे से वॉश कर लिया है और इसे बहुत अच्छे से ड्राई करना है। इसमें कोई भी मॉइस्चर रह नहीं जाना चाहिए। अगर पानी का कतरा भी रह गया ना तो आपका pickle ख़राब हो जाता है। वैसे कोई भी pickle बनाओ ना तो पानी का कोई भी पार्ट रहना नहीं चाहिए, मॉइस्चर रह जाएगा तो ख़राब हो ही जाता है। तो इसके डंठल के साथ ही मैंने वॉश कर लिया। अगर आप डंठल उतार के वॉश करेंगे ना तो डंठल के पार्ट में जहाँ से वो निकलता है ना वहाँ से पानी अंदर चला जाएगा, इसलिए पहले वॉश करके वाइप करते टाइम ही इसका डंठल निकलना चाहिए। उसके बाद इसे अच्छे से ड्राई करके हमें रख देना है। और यहाँ पे मैंने मिक्स चिली ली है, पर जनरली लंबी वाली इस तरह की चिली हो उसी का pickle बहुत अच्छा लगता है। अगर आपके पास वडवानी मिर्चा हो तो वो बात ही अलग है, वो मेरे पास था नहीं, तो जो भी मेरे बैकयार्ड में मीडियम स्पाइसी वाले थे वो सभी मैं ले आई। अब इसको हम करेंगे कट, बाइट साइज़ का बनाएंगे।
तो इसके लिए इस तरह से लंबे वाले को इस तरह से बाइट साइज़ करके इसमें बीच में से भी चीरा लगा लेंगे। इस तरह से करने से क्या होता है ना कि जो हम फ्लेवर देंगे ना राई का आ, वो अच्छे से इस पे लग जाएगा तो फ्लेवर बहुत ही इंसान हो हो जाएगा। अगर आप चाहो अब ना चाहो तो बीच में से निकाल कट नहीं करे तभी चलेगा। और मैंने थोड़े से अंदर से जो सीड्स है ना वो भी निकाल लिए। हस्बैंड को चिली pickle पसंद है पर वो बहुत स्पाइसी प्रीफर नहीं करते खाना। वैसे मुझे स्पाइसी बहुत ही पसंद है पर इसलिए मैंने निकाल लिया जितना भी सीड्स निकाल सके इतना। और यहाँ पे हल्दी डाल दी है मैंने दो चम्मच और साथ में डाला है दो चम्मच salt. अच्छे से कर देना है मिक्स ताकि अच्छे से कोटिंग हो जाए। और इसे हमें कवर करके कम से कम दो घंटे, मिनिमम टू आवर्स इसे रखना है, उसके बाद ही आगे की प्रोसेस करेंगे। और चिली मेरे मेरा स्किन बहुत सेंसिटिव है इसलिए मैंने ग्लव्स पहन के किया है। ज़रा भी हाथ में लग जाए ना तो बहुत ही जलता है मुझे। और इसका बनाएंगे हम मसाला रेडी कर रहे हैं तो पैन ले लिया है। पैन में हम थोड़े से स्पाइसेस को रोस्ट करेंगे, low flame पे ही करना है सब कुछ रोस्ट। पहले पैन गर्म हो जाए उसके बाद इसमें डालेंगे हम coriander सीड्स, fennel seeds डाला है और साथ में rai टू tbsp डाला है। डिटेल रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। और यहाँ पे इसे हमें एकदम low flame पे रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा रोस्ट करना नहीं है, सिर्फ हल्की हल्की सी खुशबू आने लग जाए ना घर में तब तक ही इसे रोस्ट करना है, बहुत जलाना नहीं है, हल्का हल्का सा ही रोस्ट करना है। और अराउंड दो से तीन मिनट लगेंगे इसे रोस्ट करने में। उसे उसके बाद ठंडे होने देना है। और जब स्टव बंद करें उसके बाद डाल देंगे methi के दाने, आधी चम्मच डाले हैं। अगर आपके पास methi के curiya हो तो फिर वो भी डाल सकते हो। और ये रेडी हो गया हमारा मसाला। पूरा ठंडा होने के बाद ही आगे की प्रोसेस करेंगे, गरम गरम में कुछ भी नहीं करना है हमें। और यहाँ पे अराउंड दो घंटे हो गए हैं तो जो चिली हमने रखा था ना हल्दी पाउडर और salt ला के डाल के उसको थोड़ी सी प्रोसेस करनी है। तो आ, हमने salt डाला था तो एक्सेस वाटर हो ना इसमें चिली में वो निकल जाएगा, तो आपको वो पानी निकाल देना है। आप चाहो तो हाथ का यूज़ करके दबा के भी निकाल सकते हो, या फिर मेरी तरह से बहुत सेंसिटिव स्किन हो ना तो टिश्यू पेपर ले लीजिए इस तरह से ड्रेनर में रखने के बाद, और टिश्यू पेपर को दबा के जो भी एक्सेसिव वाटर हो, जो भी एक्स्ट्रा वाटर हो उसे हमें निकाल लेना है। तो मैं इस तरह से टिश्यू, दो टिश्यू ले लिया है मैंने और इसको हल्का हल्का सा दबाऊंगी, बहुत ज़्यादा नहीं दबाऊंगी। तो इसमें आ जाएगा जो भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर हो और थोड़े ये बर्तन में से थोड़ा सा नीचे भी चला जाएगा। तो जितने ड्राई हो सके उतने ड्राई करने हैं हमें इसे।
अब हमारा मसाला ठंडा हो गया है तो इसे हमें मिक्सी के जार में ले लेना है। इसको हमें ग्राइंड करना है पर बहुत बारीक, ये एकदम स्मूथ बारीक नहीं करना है। इसको हमें रखना है थोड़ा मोटा सा ही, पर हल्का हल्का सा तीन चार पल्स दे देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं देना है, सिर्फ पल्स ही देना है तो अच्छे से हो जाएगा ग्राइंड। ये कोर्स ही ग्राइंड करना है और ये ऑलमोस्ट रेडी हो जाएगा। आप धनिया पाउडर डालेंगे तो इसको ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पर हल्का हल्का सा ग्राइंड करेंगे तो कोटिंग में बहुत अच्छा हो जाता है जब हम चिली में इसे मिक्स करेंगे। और ये देखिए कुछ इस तरह के करना है हमें, इस तरह से मोटा मोटा ही रखना है, पर बहुत मोटा नहीं, कोई भी पीस बड़ा एक, एक जैसा नहीं रहना चाहिए, हल्का हल्का सा क्रश हो जाए उतना। यहाँ पे मैंने ऑयल ले लिया है पैन में, अपनी पसंद का कोई भी ऑयल ले सकते हो। तो यहाँ पे पीनट ऑयल लिया है मैंने, हमारे यहाँ पे मोस्टली पीनट ऑयल में ही बनता है pickle. और इसको ल्यूक वार्म ही रखा है, बहुत गर्म नहीं है, गर्म करने के बाद थोड़ा सा ठंडा कर लिया है। उसके बाद डाला है हींग, और हींग डालने के बाद जो हमने मसाला ग्राइंड किया है ना वो डाल देंगे। अगर आपका ऑयल बहुत गर्म होगा ना तो ये सब जल जाएंगे, तो इतना गर्म हो जाना चा-, होना चाहिए जिसमें आप हींग डालो ना तो हींग कुक हो जाए पर हींग जल ना जाए, तो ये परफेक्ट टेम्परेचर होगा। तो मसाला डालने के बाद थोड़ा सा हल्दी पाउडर, अराउंड दो चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने डाला है salt, क्योंकि पहले जो हमने चिली में salt डाला वो ऑलमोस्ट निकल गया पानी के साथ। और इसे हमें मिक्स कर देना है। स्टव ऑन नहीं है, स्टव को मैंने ऑफ ही कर दिया था और इसको रोस्ट करेंगे। ऑयल मैंने थोड़ा सा कम लिया, आप चाहो तो थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा ले सकते हो। और अब हम इसे डाल देंगे चिली का जो हमने रेडी करके रखा है उस पर। और इस टाइम पे याद रखना है कि मसाला आपका ठंडा हो जाना चाहिए, रूम टेम्परेचर में होना चाहिए, गर्म बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो इसे हमें चिली के साथ अच्छे से मिक्स करना है। चिली का एक एक पोर्शन, एक एक पार्ट अच्छे से कोट हो जाए। तो हमने थोड़ा सा पल्स दिया था ना एक दो, इसी की वजह से ये आ, कोटिंग में बहुत हेल्पफुल रहता है। और ये देखिए, इसे आप फ्रीज़ में कम से कम छः महीने तक रख सकते हो, पर इसे फ्रीज़ में रखना पड़ेगा क्योंकि इसमें बहुत सारा ऑयल भी नहीं है। तो कम ऑयल में कुछ pickle खाना हो तो बहुत ही परफेक्ट है ये pickle. और ये ठेपले के साथ या ढेबरा के साथ बहुत ही अच्छा जाता है, बहुत ही यमी लगता है। साथ में मैं नींबू भी डाल दूँगी, एक दो पीसेस नींबू के इसमें कट करके डालूँगी और उस पर थोड़ा सा डालेंगे नींबू का रस। अराउंड आधा से एक नींबू का रस डाल दिया है मैंने यहाँ पे। तो ये प्रिजर्वेटिव का काम भी करेगा, कलर भी मेंटेन करेगा और थोड़ा सा खट्टापन भी देगा स्पाइसीनेस के साथ। तो ये रेडी हो गया हमारा pickle. ठंडा होने के बाद इसे जार में भर के आप इसे खा सकते हो। 24 आवर्स के बाद ये रेडी हो जाएगा खाने के लिए। उसके बाद आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रखिए तो एक एग्जैक्टली ऐसा का ऐसा ही रहेगा, फ्रेश एकदम लगेगा, पर इसे रखना पड़ेगा फ्रीज़ में। कोई कंटेनर में, एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख दीजिए और जब भी खाने का मन करे और इसे निकालिए। और ये परफेक्ट pickle हमारा हो गया रेडी। बहुत स्पाइसी भी नहीं है क्योंकि हमने इसमें से सीड्स निकाल लिए थे।
तो ये इसे आप इंस्टेंट बनाने के लिए भी खा सकते हैं, इंस्टेंटली बनाना हो pickle तब भी, और इसे आप स्टोर करके छः आठ महीने तक स्टोर करना चाहो तब भी स्टोर कर सकते हो। तो मैंने pickle भी बना लिया रांधण चौथ शीतला सातम के लिए परफेक्ट pickle था मेरा, बहुत ही टेस्टी बना था। Do try this recipe, बहुत ही एकदम परफेक्ट यमी रेसिपी थी। तो इसी के साथ आज का vlog भी यहीं पे ख़त्म करते हैं। I hope आप लोगों को vlog पसंद आया हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले vlog में, तब तक के लिए बाय।